हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग उम्मीद करती हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक अलग टॉपिक लेकर आई हूँ जो है हेयर ट्रीटमेंट को लेकर आज के समय में सब कोई अपने बालों को लेकर परिशान है तो इसका सिल्यूशन में इस वीडियो में लेकर आई हूँ साथ दिन का जादोई हेयर ट्रीटमेंट बाल होंगे मजबूत और घने फ्रेंड स्वागत है हमारी खास नॉमबर सिरीज में आज हम आपके लिए लेकर ला आए हैं एक जादोई हेयर ट्रीटमेंट जो आपके बालों को सिर्फ साथ दिन में मजबूत और घना बना देगा तो बीना किसी देरी के जानते हैं ये खास घरेलो नुश्के तो नॉमबर एक है बादाम के तेल में थोड़ा सा विटामी ए का कैप्सूल मिलाकर बालों में लगाएं रात भर इसे छोड़ दें और सुबा फिर बालों को अच्छे से धोलें ये बालों में चमक लाएगा और उन्हें घना बनाएगा नॉमबर दो प्याज का रस निकाल कर इसकेल्प में लगाएं और 15-20 मिनट बाद सैंपू से इसे धोलें प्याज का रस बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है और बालों की ग्रोथ में शहायक होता है नॉमबर तीन एलोवेरा जेल को इसकेल्प में लगाएं और 20-30 मिनट के लिए इसे छोड़ दे एलोवेरा बालों में नमी बनाए रखता है और बालों को मुलायम बनाता है नमबर चार आवला पावडर में दही मिलाकर मास्क बनाए और बालों में लगाए ये बालों को शाइनी और मजबूत बनाता है और जड़ों को पोशड देता है नमबर पाच मेथी दानों को रात भर पानी में भीगो कर रखें सुभा इन्हें पीस कर इसका पेश्ट बना ले और इसकेलप पर लगाए तीस मिनट बाद हलकी गुनगुने पानी से इसे धोले मेथी बालों को पोशड देती है और बालों की ग्रोध भी बढ़ाती है नमबर चै नारियल तेल में थोड़ा सा नीबु का रस मिला कर बालों की जड़ों में मसाज करें ये बालों में डीव कंडिशनी करेगा और डेंद्रफ हटाने में भी आपकी मदद करेगा नमबर साथ दही और शहद को मिला कर बालों में लगाए ये hair mask बालों को नमी और पोशर देगा जिससे बाल soft और मजबूत बनेंगे तो friends आज की वीडियो में बस इतना ही ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताईएगा ये था साथ दिनों का जादूई hair treatment अगर आप इससे निमित रूप से फालो करेंगे तो आपके बाल जरूर मजबूत घने और खुबसूरत बन जाएंगे अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसांद आई हो तो वीडियो को लाइक और शब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना ना भूलिएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नई नई इनफर्मेशन के साथ तब तक के लिए बाई